इस मूवी की शुरुआत होते ही हम Jennifer नाम के एक लड़की को देखते हैं जो कि एक अच्छी राइटर थी। वो एक नॉवेल लिखने के लिए लुसियाना नाम की जगह आई थी क्योंकि उसे वो नॉवेल लिखने के लिए किसी शांत जगह की तलाश थी। इसलिए वो लुसियाना में अर्ल नाम के ब्रोकर से मिलती है जिससे उसने रेंट पर एक कैबिन लिया था। अर्ल उसे कैबिन के बारे में बताकर उसे उसकी चाबियां देता है और Jennifer उस कैबिन के लिए निकल पड़ती है। कुछ देर के सफ़र के बाद वो एक गैस स्टेशन पर रुकती है जहां उसकी मुलाकात तीन लड़कों से होती है जिनके नाम थे जॉनी, स्टेनली और एंडी। यहाँ ये तीनों मिलकर Jennifer के साथ फ्लर्ट करने लगते हैं, लेकिन जेनी उन्हें ज़्यादा सीरियसली ना लेकर वहाँ से निकल पड़ती है। कुछ ही देर बाद वो अपने डेस्टिनेशन यानी कैबिन पर पहुंच जाती है और वो कैबिन देखकर चैन की सांस लेती है क्योंकि उसे ऐसे ही सुनसान और शांत जगह की तलाश थी। वो उस कैबिन में अपना सामान सेटअप करके अपना डेली शेड्यूल फिक्स कर देती है और ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। जेनी वहाँ काफ़ी खुश थी और सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन एक दिन उसके बाथरूम की पाइपलाइन खराब हो जाती है, इसलिए वो उसे ठीक करने की कोशिश करती है लेकिन उससे कुछ हो नहीं पाता। तब वो किसी को कॉल करके एक टेक्नीशियन को बुला लेती है। वो टेक्नीशियन कुछ अनमैच्योर टाइप का बंदा था जिसका नाम था मैथियस। वो उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देता है, इसलिए जेनी खुश होकर उसे कैजुअली किस करती है और वो बंदा वहां से चला जाता है। अब शाम को जेनी अपने दोस्त से बात कर रही थी तभी उसे आउट हाउस से कुछ आवाज़ आती है, इसलिए वो वहां जाकर चेक करती है लेकिन उसे वहां कोई नहीं मिलता। इसलिए वो वापस आकर अपनी जगह बैठ जाती है। तब गलती से उसके ड्रेस पर रेड वाइन गिर जाती है। तब वो घर में जाकर अपना ड्रेस धो रही थी, तभी हम देखते हैं कि कोई उसे छिपकर अपने कैमरे में रिकॉर्ड कर रहा था। अब अगली सुबह जब जेनी जॉगिंग कर रही थी तब उसकी नज़र एक पुराने घर पर पड़ती है जो बिल्कुल खंडर हो चुका था, लेकिन वो ज़्यादा देर वहां ना रुककर वहां से चली जाती है। इधर हम जॉनी, स्टैनली और एंडी को देखते हैं जो जेनी के बारे में ही बात कर रहे थे। तब स्टैनली उन्हें वो कैमरा दिखाता है जिसमें उसने जेनी को उस वक्त रिकॉर्ड किया था जब वो अपना ड्रेस धो रही थी। ये देखकर वो सभी खुश हो जाते हैं। तभी मैथियस यानी वो अनमैच्योर बंदा उन्हें बोलता है कि जेनी ने उसे किस किया। ये सुनकर सभी शॉक हो जाते हैं और जेनी के बारे में गंदे ख्याल लाने लगते हैं। अब रात होने पर जेनी को उसके घर के बाहर कुछ आवाज़ आती है और जेनी देखती है कि आउट हाउस का डोर खुला है और जब तक वो उसे बंद करने जाती है तब तक वो लड़के उसके घर में घुस जाते हैं। अब जब जेनी वापस आती है तब वो चारों उसे घेर लेते हैं, जिसमें स्टैनली उसे रिकॉर्ड करना शुरू कर देता है और जॉनी उसे डराकर उससे सारी इन्फॉर्मेशन ले लेता है। तब जेनी भी डरकर उन्हें अपने बारे में सब कुछ बता देती है। तब वो लोग उसके डर का फायदा उठाकर उसे असॉल्ट करने लगते हैं और जेनी कुछ भी कर नहीं पा रही थी। तब जॉनी उसके मुंह में गन घुसाकर अंदर बाहर करने लगता है, जिससे जेनी और ज़्यादा घबरा जाती है और ये देखकर उन लोगों की हिम्मत और बढ़ जाती है। लेकिन किसी तरह जेनी वहां से भागने में कामयाब हो जाती है। वो जंगल में किसी चीज़ की परवाह किए बगैर भाग रही थी और तभी लकीली उसकी टक्कर शेरिफ से होती है, जो उसे दिलासा देकर उससे सारी बात पूछता है और वो उसे सारी बात बता देती है। इसके बाद वो दोनों मिलकर उस कैबिन में आते हैं जहां उन्हें कोई नहीं मिलता। इसलिए शेरिफ वहां इन्वेस्टिगेशन करने लगता है, जिस पर उसे वहां जले हुए सिगरेट्स मिलते हैं जो जेनी के ही थे।
इसलिए शेरिफ उन दरिंदों को छोड़कर उसकी ही तलाशी लेने लगता है, लेकिन असल में वो तलाशी के नाम पर उसका फायदा उठाने की कोशिश कर रहा था। तभी वो चारों लड़के वहां आकर हंसने लगते हैं और शेरिफ भी उनका साथ देने लगता है। इसके बाद वो पहले से भी ज्यादा बुरे तरीके से उसे हरास करते हैं, जिसमें जॉनी उसके कपड़े फाड़कर उसे नाचने पर मजबूर कर देता है और जेनी भी डर की वजह से उनकी बात मान लेती है। लेकिन अब उन दरिंदों की हिम्मत काफी बढ़ गई थी और वो लोग मैथ्यू को डराकर उसे उसके साथ जबरदस्ती करने को कहते हैं और मैथ्यू भी उनकी बात मान लेता है और स्टैनली ये सब भी रिकॉर्ड कर रहा था। अब उनका काम होने के बाद वो लोग जेनी को जानबूझकर वहां से भागने का मौका देते हैं, इसलिए जेनी वैसे ही बिना कपड़ों के वहां से जा रही थी। लेकिन जब जेनी जंगल में आती है तब वो लोग फिर से उसे पकड़कर बारी बारी उसके साथ जबरदस्ती कर देते हैं। इसके अलावा उसे काफी बुरी तरह से टॉर्चर भी किया जाता है और फिर से उसे भागने का मौका दिया जाता है। लेकिन असल में वो लोग मौके के नाम पर सिर्फ उसे भगा रहे थे, क्योंकि उन्हें पता था कि उसकी मदद करने वाला इस जंगल में कोई भी नहीं था। अब आगे जेनी एक ब्रिज पर पहुंच जाती है जहां वो लोग फिर से उसे घेर लेते हैं, लेकिन इस बार वो लोग उसे पकड़े इससे पहले ही जेनी उस ब्रिज से नदी में कूद जाती है, जिससे उन्हें लगता है कि वो मर जाएगी। इसलिए शेरिफ उन दरिंदों से सारे सबूत मिटाने को कहता है और उस टेप को भी तोड़ देता है जिसमें उनके कुकर्मों को रिकॉर्ड किया गया था। अब वो सब मिलकर जेनी के कपड़े और वो हर एक चीज जला देते हैं जो उस वारदात से जुड़ी थी। इधर सारे काम निपटाने के बाद शेरिफ अपने घर आता है। तब हम देखते हैं कि शेरिफ की एक बेटी भी थी जिससे वो काफ़ी ज़्यादा प्यार करता था और उसकी बेटी होने के बावजूद उसने यह घिनौना काम किया था। अब कुछ दिन बीत जाते हैं और वो दरिंदे अपना घटिया कांड भुलाकर आराम से अपनी ज़िंदगी जीने लगते हैं। लेकिन मैथ्यू को बार बार जेनी की याद आती थी और उसे उसके बारे में काफ़ी बुरा भी लग रहा था। और एक दिन जंगल में वो उसी के बारे में सोचकर परेशान बैठा था। तभी उसे वहाँ जेनी दिखती है, जिसे देखकर वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है और तभी कोई उसे बेहोश कर देता है। अगले दिन स्टैनली भागकर जॉनी और एंडी के पास आता है और घबराकर बोलता है कि उसका कैमरा चोरी हो गया। तब वो लोग उसका घबराया हुआ चेहरा देखकर उसका मजाक उड़ाते हैं। तब स्टैनली बोलता है कि उसमें वो टेप भी थी जिसमें उन लोगों का कांड रिकॉर्ड था। ये सुनकर जॉनी उस पर गुस्सा होता है और उसे बोलता है कि वो टेप तो शेरिफ ने तोड़ दी थी। तब स्टैनली बोलता है कि उसने पहले ही वो टेप निकालकर एक नए टेप से रिप्लेस कर दी थी। यह सुनकर जॉनी उसे मारने ही वाला था कि तभी एंडी उसे रोक देता है। जिसके बाद रात को जॉनी अपने घर में बैठा था, तभी बाहर उसे कुछ आवाज़ आती है, इसलिए वो जाकर देखता है तो बाहर कोई नहीं था। उसके साथ सेम बात दो तीन बार होती है, इसलिए वो गुस्से से पागल होकर गन लेकर बाहर आता है और हवा में गोलियां चला देता है। तभी इधर शेरिफ के घर आते ही उसकी बीवी उसे एक पार्सल के बारे में बताती है जो उसके लिए ही आया था। तब शेरिफ देखता है कि उसमें वही टेप थी जो उनके कांड की थी। ये देखकर शेरिफ काफ़ी परेशान हो जाता है और उन तीनों के पास जाकर उन पर काफ़ी गुस्सा होता है और स्टैनली के मुंह में वो टेप घुसेड़कर उसे निगलने को कहता है। तब वो तीनों उसे समझाते हैं और उनके साथ घटी घटनाएं बताकर बोलते हैं कि यह सब मैथ्यू कर रहा है क्योंकि उसे ही गिल्टी फील हो रहा था।
तब शेरिफ मैथ्यू को ढूंढने का ऑर्डर देकर अर्ल के पास जाता है और उसे भी मार देता है, क्योंकि उन लोगों के अलावा अर्ल ही था जो जेनिफर के बारे में जानता था। आगे हम मैथ्यू को देखते हैं जो जेनी के ही साथ था। दरअसल जेनी ही उसे यहाँ लाई थी। तब मैथ्यू उसे बोलता है कि वो उसके साथ कुछ भी बुरा नहीं करना चाहता था। तब जेनी उसे अपने पास बुलाकर बेहोश कर देती है। इधर एंडी और स्टेनली मैथ्यू को ही ढूंढ रहे थे। तब एंडी उस खंडर में जाता है जहां हमने जेनी को जॉगिंग करने के दौरान देखा था। तब स्टेनली मैथ्यू को ढूंढने खंडर के पीछे जाता है। तभी अचानक उसके सामने जेनी आ जाती है, जिसे देखकर वो गुस्से से उसकी तरफ बढ़ रहा था कि तभी उसका पैर एक ट्रैप में फंस जाता है, जिससे वो काफी बुरी तरह से चीखने लगता है और उसकी आवाज़ सुनकर एंडी भी वहां आ जाता है। लेकिन तभी पीछे से जेनी आकर उसे मार देती है, जिससे वो बेहोश हो जाता है। अब जब एंडी को होश आता है तो वो खुद को एक बाथ टब के ऊपर बंधा पाता है और इधर स्टैनली को भी जेनी ने एक पेड़ से बांध दिया था, जहां वो उसे उसी के कैमरे से शूट कर रही थी और उसे फील करवा रही थी कि जब रिकॉर्ड करके उसे टॉर्चर किया जा रहा था तब उसे कैसा महसूस हो रहा था। वो उसी की तरह कैमरा बाजू में रखकर उसके मुंह में मरा हुआ चूहा घुसेड़कर उसे चोक कर देती है, क्योंकि उसे भी इसी तरह से चोक किया गया था। इसके बाद वो उसके आंखों में फिशिंग पिन घुसाकर उसकी आंखों को खुला रखती है और उसके मुंह पर मछली की स्मेल लगाकर वहां से एंडी के पास चली जाती है। इधर एंडी का बाथ टब पूरी तरह से गंदे पानी से भर गया था। तब जेनी उसे बार बार पानी में डुबाकर उसे भी चोक कर देती है, जैसा उसने उसके साथ किया था। तब एंडी उसे जान की भीख मांगता है। तब जेनी बोलती है कि उसने भी उससे भीख मांगी थी, लेकिन उन लोगों ने उसकी एक न सुनी। अब जेनी उस बाथ टब में एसिड की पूरी बोतल खाली करती है और एंडी जिस सपोर्ट से वहां बंधा था वो सपोर्ट निकाल देती है, जिससे उसका मुंह उस पानी में डूब जाता है और एसिड की वजह से गलने लगता है। वो खुद को उस पानी में डूबने से बचाने की काफ़ी कोशिश करता है, लेकिन धीरे धीरे उसका मुंह पूरी तरह से गल जाता है और काफ़ी खतरनाक तरीके से उसकी मौत हो जाती है। इधर स्टैनली पर लगे हुए मछली की स्मेल से कई कौवे वहां आ जाते हैं और अपना खाना एंजॉय करने लगते हैं। वो कौवे स्टैनली की दोनों आंखें खा जाते हैं और स्टैनली भी तड़प तड़प कर मर जाता है। अगले दिन जॉनी जब अपने गैस स्टेशन पर था तब उसे वहां एक लड़की दिखती है, इसलिए वो अपना जाल बिछाने उसके पास जाता है, लेकिन वो लड़की और कोई नहीं बल्कि जेनी ही थी। वो उसे एक रॉड से मारकर बेहोश कर देती है और जब उसे होश आता है तो वो खुद को बंधा पाता है, जहां उसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था। तब जेनी उसके पास जाकर उसे उसके दांत दिखाने को बोलती है, क्योंकि जॉनी ने उसके साथ यही किया था। इसके बाद वो एक प्लायर लेकर एक एक करके उसके सारे दांत उखाड़ देती है, जिसके दर्द से उसकी सूसू निकल जाती है। अब जेनी एक बड़ी कैंची लेकर उसका औजार काट देती है और उसी के मुंह में घुसा देती है, क्योंकि उसके साथ भी यही किया गया था। लेकिन वो उस चीज़ को ज़्यादा देर मुंह में रख नहीं पाता और जल्दी उसकी भी मौत हो जाती है। इसके बाद बारी थी शेरिफ की, जो खुद को बचाने की कोशिश में मैथ्यू को ढूंढ रहा था। तब उसे उसके बीवी का कॉल आता है और वो उसे उसकी बेटी की न्यू टीचर से मिलने के लिए घर बुलाती है, लेकिन वो उसे बोलता है कि वो काफ़ी बिजी है और घर नहीं आ सकता। तब उसकी बेटी उसकी टीचर को फ़ोन देकर शेरिफ से बात करने को बोलती है और हम देखते हैं कि वो जेनी ही थी जो उसके घर गई थी।
अब उसकी आवाज़ सुनकर शेरिफ काफ़ी घबरा जाता है और सीधे अपने घर की तरफ निकल पड़ता है। लेकिन घर आते ही उसे पता चलता है कि उसकी बेटी उसके नए टीचर यानी जेनी के साथ गई है। ये सुनकर वो बौखला जाता है और बाहर आकर उसकी बेटी को ढूंढने लगता है। लेकिन तब तक जेनी उसकी कार में जाकर बैठ चुकी थी और जैसे ही शेरिफ कार में बैठता है जेनी उसे मारकर बेहोश कर देती है। अब जब शेरिफ को होश आता है तो वो खुद को एक ट्रैप में पाता है जहां उसके पीछे जेनी ने शॉटगन घुसेड़ रखी थी। तब जेनी उसके पास आकर उसे उसके कुकर्मों की याद दिलाती है। तब शेरिफ उससे भीख मांगता है और बोलता है कि उसके परिवार के खातिर उसे छोड़ दो क्योंकि उसकी वाइफ प्रेग्नेंट है। यह सुनकर जेनी और ज़्यादा गुस्सा होती है और उस शॉटगन को बार बार आगे पीछे करती है क्योंकि उसके साथ शेरिफ ने यही किया था। वो उसे बोलती है कि अपने परिवार के बारे में तब सोचना था जब उसके साथ ये सब हो रहा था। इसके बाद वो शॉटगन के ट्रिगर को एक रस्सी से बांधकर वो रस्सी मैथ्यू के हाथ को बांध देती है और बाहर आकर मैथ्यू के होश में आने का इंतजार करती है। और जब मैथ्यू को होश आता है तो शेरिफ की हालत देखकर वो डर जाता है और उसके हिलते ही वो शॉटगन ट्रिगर हो जाती है और गोली शेरिफ के मुंह से बाहर आकर मैथ्यू को भी उड़ा देती है, जिससे उन दोनों की भी मौत हो जाती है। और गोली की आवाज़ सुनकर जेनी फिर से एक बार चैन की सांस लेती है और यहीं पर यह मूवी खत्म हो जाती है।